आप सभी लोग आप सभी लोग सेफ एंड सेक्यूर होंगे इस सिचुएशन में आज को जो इंफोमेशन हम आपके साथ शेर करने वाले हैं फ्रेंड्स जैसे हमने लास्ट वीडियो में आप सभी को प्रॉमिस किया था vitamins के full concept के बारे में हम dedicate करेंगे आज का जो वीडियो है यह particular vitamin A के बारे में रहेगा vitamin A का क्या chemical name है इसके functions क्या है इसके sources कहा है vitamin A हमें कहाँ देखने में आते हैं and vitamin A की कमी हमारे शरीर में हो जाए तो किस तरीके की deficiency देखने में आती है सो ये वीडियो शेर करने के लिए मैं बहुत excited हूँ friends बट before that आपने अगर हमारे चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया तो make sure करें चैनल को subscribe करें bell icon को जरूर से hit करिएगा ताकि जबी भी हम वीडियो आपके लिए dedicate करें तो उसकी notification आपके mobile में जरूर से पहुँचे सो quickly हम ये vitamin A के बारे में आगे बढ़ते हैं friends समझने के लिए और ये चीज के information शेर करने से पहले कुछ interesting चीज़े जो मुझे आपको बताना था अगर आपको पता नहीं हो friends हम जो humans हैं हम जो इनसान हैं friends इनसान कभी भी vitamin A produce या synthesize नहीं करता इसलिए उसके शरीर को vitamin A provide करने के लिए outside source यानि food items से vitamin A लेना बहुत ज़रूरी है last video में हमने vitamin के दो प्रकार आपको बताएं थे एक fat soluble vitamin होता है और एक water soluble vitamin होता है vitamin A जो है friends वो fat soluble vitamin के category में fall करता है then hypocrites का नाम तो आप सभी ने सुना ही होगा he is the genius physician and hypocrites को father of the medicine भी कहा जाता है इनकी interesting बात में आपको बताओं तो friends जब vitamin A discover भी नहीं हुआ था दुनिया में hypocrites liver use किया करते थे एक food product use किया करते थे vitamin A के deficiency को treat करने के लिए उसके symptoms को treat करने के लिए so this was about hypocrites and आगे हम vitamin A के chemical name के बारे में समझे तो इसका chemical नाम retinol है and retinol का जो source है वो animal product से हमें मिलता है then keratonoids भी कहा जाता है जिसे plant based product से source से लिया जा सकता है अभी most important vitamin A के functions के बारे में अगर हम बात करें तो इस चीज़ के उपर आप ज़रूर से ध्यान दे primary जो function vitamin A का है friends वो है healthy vision यानि हमारे आखो के vision के बारे में जो rhodopsin होता है friends ये एक compound होता है जो हमारे eye में बनता है and vitamin A का जो retinol है and keratonoids है ये दोनों जब परयाप मात्रा में available हो तो rhodopsin हमारे eye में बनता है जिसके वज़े से healthy vision आती है then vitamin A हमारे immune system यानि हमारी रोग प्रतिकारक शक्ति के लिए भी बहुत मदद करता है and research में and studies में ऐसा आया है flu है common cold है या infection है इन सभी से fight करने के लिए बहुत effectively vitamin A अपना role play करता है then vitamin A जो है friends वो skin savior के तरीके से भी हमारे शरीर के लिए बहुत helpful है it's because ये हमारे dry skin के लिए हमारी जो चोट लगती है उसको heal करने में मदद करता है then acne के लिए support करता है and premature aging काफी लोग ऐसे हैं जो अपने उमर से ज्यादा उमर के दिखने लग जाते हैं उनके शरीर का anti-aging नहीं होता है so vitamin A जो है वो premature aging के लिए भी मदद करता है then vitamin A का एक और function हम देखे तो vitamin A metabolize करता है हमारे शरीर में जो iron पाया जाता है जो stored iron पाया जाता है उसके releasing करने में ताकि iron अपने अच्छे तरीके से functioning हमारे शरीर में कर सके अभी चली friends हम देखते हैं कि vitamin A जो है इसके sources कहां में देखने आते हैं इसके deficiency से क्या शिकायत हो सकती हमारे शरीर में and recommended daily allowances क्या है so सबसे पहले wagon source अगर हम देखे तो vitamin A हमें skimmed milk से मिल सकता है वो सारे fruits and vegetables जिनका color orange या yellow है उसमें vitamin A देखने में आता है broccoli है, spinach है, gajar है या फिर dark green leafy vegetables है उसमें vitamin A पाया जाता है non-wage अगर sources की में आप क्यों बता हूँ तो friends यह हमें eggs में मिल सकता है tuna fishes में मिल सकता है and of course liver में मिल सकता है अभी हम देखते हैं कि किस तरीके की deficiency या vitamin A का कमी हमारे शरीर में होने में किस तरीके की शिकायत आ सकते हैं इसमें सबसे ज़्यादा जो शिकायत देखने में आती है वो है friends night blindness के बारे में जिसमें हमारा vision नाइट के टाइम पे dim हो जाता है poor vision आ जाता है and बच्चों में vitamin A के वज़े से blindness भी देखने में आती है दूसरी deficiency के बार में बताऊं तो यह skin related problem है जो देखने में आती है deficiency of vitamin A इसे hyper keratosis कहा जाता है and तीसरी deficiency अगर मैं आपको बताऊं तो it's keratomalacia यह eye का disorder होता है हमारे आँखों का disorder होता है so यह चीज आपको ध्यान रखने की जरूरत है कि vitamin A आप सही मात्रा में sources में ले recommended daily allowances के अगर मैं बात करूं तो friends as a gents आपको कम से कम 900 microgram आपको vitamin A की consumption करनी चाहिए full day में and as a female as a healthy female lady आपको 700 microgram unit जरूर से लेना चाहिए vitamin A so this is all जो मुझे आज आपके साथ share करना था about vitamin A अगर आपको यह video अच्छा लगा तो जरूर से like करें अपने friends and family को share करें till then you do take care of your health and your family have a nice day